तो दोस्तों स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज हम लोग पढ़ रहे हैं विद्युत चुम्बकीय प्रेरण और आज हम इसी में देखेंगे इसके बाद कि दक्षिण हस्त का नियम क्या है। और शुरू करने से पहले तो मैं एकदम शुरू से शुरू करता हूँ ताकि हमें एकदम पिक्चर बने छप जाए दिमाग में। सबसे पहले हम पढ़ चुके हैं कि मोटर किस तरह से काम करती है और उसमें भी हम देखे थे कि कोई अगर चालक तार चलता है तो हेंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड ने देख करके बताया था कि उसके चारों तरफ एक चुंबकीय क्षेत्र बनता है और इसी कारण वो जो दिक सूचक है, जो हमारा दिशा दिखाने वाला यंत्र है, उसकी जो सुई है, छोटा चुंबक है, वो हिलने लग जाती है, उसकी दिशा में परिवर्तन हो जाता है। तो अब एक और साइंटिस्ट हैं हमारे पास में हुए हैं जिनका नाम था दोस्तों माइकल फैराडे। ये आप याद रखना, ये कमाल के इंसान हुए हैं, गजब एकदम। इनने उल्टा सोचा, इनने सोचा कि हाँ ठीक है यार, मतलब हाँ, मतलब ये बात समझ में आ गई कि विद्युत धारा के चलने से चुंबकीय क्षेत्र आ जाता है, बिल्कुल। तो बोले उल्टा हो सकता है क्या? उल्टा मतलब कैसे, हम चुंबकीय क्षेत्र ले आए तार के पास में और तार में करंट आ जाए, ऐसा हो सकता है, होना चाहिए ना। देखो लॉजिक बिल्कुल परफेक्ट पकड़े। और ये जो माइकल फैराडे है ना, ये खतरनाक ही इंसान हुए हैं। क्यों? देखो सब, सबसे जो सिंपल पहली मोटर बनी थी ना, ये भाई साहब ने बनाई थी। सबसे जो पहले सिंपल अपना जनरेटर बना था, जो कि अपन अगले वीडियो में पढ़ेंगे, वो भाई साहब ने बनाया था। और उसके अलावा बात तो बात ये, कोई डिग्री विग्री नहीं थी इनके पास, बेसिक एजुकेशन लिया है ना, सातवीं आठवीं पाँचवीं पास कर ली, पढ़ना लिखना थोड़ा अंग्रेजी hindi और ये hindi तो क्यों <laughs> मतलब इंग्लिश और ये जो थोड़ा मोटा मैथमेटिक्स वगैरह सीख लिया हल्का फुल्का। और फिर उसके बाद में वो जो किताबें बाइंड करने वाला होता है ना, चौदह साल की उम्र में उसके पास काम करने लग गए, नौकरी करने लग गए, जो किताबें बाइंड करते हैं। अब वो बस किताबों के पास में रहते थे, तो जो किताबें आती थी पढ़ लेते थे। तो इनको साइंस वाइंस किताब पढ़ने में मज़ा आया था। तो एक बार इनको किसी ने क्या टिकट ला करके दे दी। एक बड़े साइंटिस्ट हुए हैं जिनका नाम है हम्फ्री डेवी, सर हम्फ्री डेवी। तो वो इनसे पहले के थे बड़े साइंटिस्ट। तो वो ये बच्चे हैं, इनको उनके वहाँ पे शो था, कुछ लेक्चर वेक्चर वो देखने की टिकट मिल गई, वो पहुँच गए वहाँ पे देखने उनको। तो उनका लेक्चर सुना ना, वो केमिस्ट्री पढ़ते थे बहुत ज़्यादा, तो उनका लेक्चर लिख लिए, नोट्स वोट्स बना लिए और आए घर पे और थोड़ा और लिख लुखा के उनको एक मैसेज भेज दिया, लिख करके चिट्ठी भेज दी उनको। और वो थे कोई रॉयल इंस्टीट्यूशन में केमिस्ट्री लैब संभालने वाले, एक्सपेरिमेंट करने वाले भी, उनको लिख दिया कि आप मेरे को आपके यहाँ पे नौकरी दे दो। उनको भेज दी। उनने देखा कि यार डिग्री तो नहीं है बच्चे के पास, लेकिन यार एक है ना जज्बा है अंदर इसके, तो उसको पढ़ने देना चाहिए, उसको बुला लेते हैं, मतलब इसको करने देते हैं। तो असिस्टेंट उसको बना दिए वहाँ पर। फिर तो भैया इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किए कभी रुके नहीं वापस अपने माइकल फैराडे। तो माइकल फैराडे ने एक इनकी जो सबसे खास बात है ना, जो मेरे को बहुत अच्छी लगती है, वो बोलते थे कि कोई ज़रूरत नहीं है कि हमें बहुत बड़े बड़े लैब चाहिए साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट के लिए। बोले नहीं, मतलब हम कुछ भी जुगाड़ू जुगाड़ू करके भी एक्सपेरिमेंट है मतलब अपना कर सकते हैं। सिंपल अपरेटस से भी अपना एक्सपेरिमेंट जो है साइंस का हो सकता है, जैसा कि अपन करते ही रहते हैं। और उसके बाद ये जो माइकल फैराडे हैं, इनको बहुत बड़े बड़े कॉलेजेस ने बोला यार हमसे आप ये ले लो, ये नाम ले लो, ये उपाधि ले लो, वो उपाधि ले लो। ये बोले नहीं, इनको बस अपना क्या था, साइंस जान लगाए तो मज़ा आता था इनको। तो देखो जल्दी से आ जाओ टॉपिक पर। अब टॉपिक बड़ा सिंपल है, ये वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है समझ गए कि हम क्या करेंगे, चुंबकीय क्षेत्र से विद्युत धारा लेकर आएंगे, है ना, समझ गए। तो देखो कैसे वो प्रक्रम, ये एक प्रक्रिया है, क्या है प्रक्रिया, मतलब ये कोई चीज नहीं है जिसको आप जाके छू सकते हो। वह प्रक्रम जिसके द्वारा किसी चालक के परिवर्तित चुंबकीय क्षेत्र के कारण, मान लो देखो ये वाला देखो आप यहाँ पर, इसमें ये अपना एक परिनालिका है और ये जो दूसरी परिनालिका है, तो परिभाषा को ध्यान से पकड़ो, किसी चालक के परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र, इसमें जैसे ही करंट बहना चालू होगी तो ये घूमे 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 घूमे, एक तरफ नॉर्थ बनेगा एक तरफ साउथ बनेगा, ये बात अपन पढ़ चुके हैं, है ना, इसमें परिनालिका में। तो कह रहा है इसमें जैसे ही करंट जाएगी तो चुंबकीय क्षेत्र बनने लग जाएगा, बनने लग जाएगा, बनने लग जाएगा। सही बात है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। तो बनने के कारण जो दूसरा चालक है ना हमारा, यहाँ देखो इसमें क्या होगा, विद्युत धारा प्रेरित हो जाएगी। यहां हमने लगा रखा है एक गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर एक ऐसा यंत्र है दोस्तों जो हमें विद्युत धारा की जो दिशा है वो बताता है और जो छोटी सी विद्युत धारा है उसको नापने में भी सहायता करता है। अब इसकी क्या सुई होती है बीच में, अब ये यूं भी जा सकता है, यूं भी जा सकता है। अगर धारा यूं जा रही होगी तो यूं चल जाएगा, यूं जा रही होगी तो यूं दिखा देगा। और अमीटर जो है वो हमारा ऐसे नहीं करता, अमीटर यूं जीरो पे होता है फिर इधर ही जाता है बस वो, समझ रहे हो। और अगर उसको उल्टा पुल्टा लगा दिए तो गड़बड़ हो जाएगी। इसका मतलब क्या है, गैल्वेनोमीटर में प्लस माइनस का टेंशन रखने की आपको ज़्यादा जरूरत नहीं है, लगा दो जहां भी, फिर जिस भी दिशा में होगी वो आपको धारा बता देगा। तो अब यहाँ ऐसा कर दिया तो बोला इसमें धारा आ जाएगी, लेकिन इसके पीछे बेसिक बात क्या है वो समझो। वो हमें एक दे रखा है प्रैक्टिकल बुक में ऐसे कि क्या करना है, हमें एक लेनी है परिनालिका और दूसरा हमको लेना है एक चुंबक। तो ये बड़ा सिंपल बोला, इसको चुंबक को, ये चुंबक में क्या है, चुंबकीय क्षेत्र। देखो ये बोल रहा था ना कि किसी चालक के परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र है, परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र, तो चुंबकीय क्षेत्र तो हमने चुंबक से ले लिया, और बोला दूसरा जो है चालक में विद्युत धारा, तो दूसरा चालक हमने ऐसे परिनालिका ले ली। तो बोला क्या करो, इसका परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र चाहिए, मतलब देखो चुंबकीय क्षेत्र नहीं चाहिए अपने को, अपने को परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र चाहिए, मतलब चुंबकीय क्षेत्र ऐसा जो बदले। तो इसको हम क्या करेंगे, यूं जोर से लाएंगे, तो इसका चारों तरफ कुछ ना कुछ चुंबकीय क्षेत्र है, तो वो यूं आएगा ना तो इसके लिए वो बदलने लग जाएगा, तो उससे क्या होगा, इसमें विद्युत धारा जो चलने लग जाएगी। अब ये जुड़ा हुआ तो है नहीं, तो हमको पता नहीं चलेगा कि विद्युत धारा चली कि नहीं चली। तो बोलूँ तो मैं क्या, ये आप एक्सपेरिमेंट देख लो। देखो दोस्तों, बहुत ही सिंपल सा सेटअप अपना, ये रहा गैल्वेनोमीटर और ये रही अपनी कॉइल, सीधा जुड़ा हुआ है, कुछ भी ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है इसमें। अब देखो रीडिंग अपनी आएगी बहुत ज़्यादा हल्की सी, तो तुमको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसके लिए अपने को चुंबक जो है वो बहुत पावरफुल चाहिए होता है, लेकिन मेरे को तो यहाँ जो लोकल मिला है उसी से अपन को काम चलाना पड़ेगा। तो अब देखो ध्यान से, मैं अंदर लाऊंगा और बाहर ले जाऊँगा तो आपको डिफ्लेक्शन नोटिस करना है। तो जैसे ही मैं चुंबक को अंदर ला रहा हूँ और बाहर ले जा रहा हूँ तो सुई हिल रही है गैल्वेनोमीटर की। फिर देखो आप।
अंदर जब ला रहा हूँ तो सुई दाहिनी तरफ जा रही है और बाहर जब ले जा रहा हूँ तो सुई बाईं तरफ जा रही है। ये बात आपको नोटिस हो गई होगी। और अगर मैं अंदर ला के रख दूँ तो सुई कहीं नहीं जा रही, देख लो। और जैसे ही बाहर खींच रहा हूँ वापस सुई हिलती है, और जैसे ही वापस अंदर लाता हूँ तो वापस सुई हिलती है। अब अगर मैं यही ये हमारा नॉर्थ की जगह साउथ को लेकर के जाऊँ तो उल्टा हो जाना चाहिए। देखो तो अंदर जब ला रहा हूँ तो सुई बाईं तरफ जा रही है और बाहर जब ले जा रहा हूँ तो सुई दाईं तरफ जा रही है। समझ में आ रही है बात दोस्तों? ध्यान से देखो इस चीज़ को आप। अब देखो दोस्तों, ये वाला तो अपन ने देखा और अपने को समझ में आ गया, लेकिन इसको अगर अपन ध्यान से देखें तो हो क्या रहा है, यहाँ पर भी जब विद्युत धारा इसमें जाएगी तो चुंबकीय क्षेत्र बनेगा और यहाँ पर उस चुंबकीय क्षेत्र के कारण ही तो क्या हो रहा है, विद्युत धारा उत्पन्न होगी इस परिनालिका में भी। लेकिन यहाँ पे भी क्या होगा, जैसे ही अपन ऑन करेंगे तो हल्का सा झटका लगेगा यहाँ पे, फिर जैसे ऑन चालू है जारी धारा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा उसको भी, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो बस जीरो पे आ गया वापस। और जैसे ही इसको बंद करेंगे तो अगर मान लो चालू करते वक्त इस तरफ मुड़ा था गैल्वेनोमीटर, तो अब इस तरफ मुड़ के दिखा देगा अपने को, है ना। तो भाई कुल मिलाकर के हो क्या रहा है, अब मैं आपको वो चीज गहराई से बताने वाला हूं। देखो मान लो यहां पर है हमारा ये चुंबक, एक हमने लिया एक चुंबक इस तरह से, ये नॉर्थ ले लिया है, मान लो साउथ ले लिया, और इसको हम ला रहे हैं दोस्तों इस तरफ, क्या, और यहाँ पे गैल्वेनोमीटर है, ये अपन कुंडली सिंपल बनाई है ताकि अपने को समझ में आए। अब इसको क्योंकि हम ला रहे हैं इस तरफ से, तो इसकी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो है वो यूं है, है कि नहीं भाई, नॉर्थ से साउथ है ना, इस तरह से और इस तरह से। अब देखो मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूं कि जितना अपन चुंबक से दूर जाएंगे चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या उतनी कम होगी। ये बात समझने वाली है ना, दूर जाएंगे तो फैलती जाएंगी, रेखाएं कम होती जाएंगी, लेकिन जितना आप चुंबक के पास में हो तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या उतनी ही ज्यादा है। अब देखो आप सोचो कि मान लो अभी हम इतना दूर हैं इस, इस कुंडली से कि यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या इस कुंडली में से होते हुए जा रही है वो है जीरो। फिर उसके बाद थोड़ा जब हम पास में लाए तो वो हो गई एक, फिर थोड़ा और पास में लाए तो मान लो वो हो गई तीन, फिर और पास में लाए तो मान लो हो गई पाँच, फिर और पास में लाए तो मान लो वो हो गई दस। तो ये नंबर बदल रहा है चुंबकीय क्षेत्र, मतलब इस परिनालिका के सापेक्ष या इस कुंडली के सापेक्ष चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या में परिवर्तन हो रहा है। आई क्या बात समझ में? तो ये परिवर्तन जरूरी है भैया, परिवर्तन जरूरी है। और फिर ये जो गैल्वेनोमीटर है ये हमें किसी ना किसी, या तो इस तरफ या इस तरफ जो है हमें करंट की दिशा दिखाएगा, जो कि इसमें क्षण के लिए बस आएगी, फिर अब ले आए तो आ रही है। अब मान लो फिर हम क्या किया, अब अंदर ले ही आए हैं तो हमने कहा कि यार रख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे रख लो, क्या है, है ना, मतलब उसको यूं रख दिया ऊपर मान लो।
तो ऐसे चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं तो अभी भी जा रही है, लेकिन अब क्या हो गया कि इस कुंडली के सापेक्ष जो चुंबकीय क्षेत्र रेखा है ना उसमें परिवर्तन होना बंद हो गया है। आई क्या बात समझ में? तो परिवर्तन नहीं हो रहा तो मान लो अगर अभी इस कुंडली में से पंद्रह जो है चुंबकीय क्षेत्र रेखा होकर के जा रही है, तो वो पंद्रह मिनट बाद भी पंद्रह ही जाएंगी, पांच मिनट बाद भी पंद्रह ही जाएंगी, दो घंटे तक अपन अगर बैठे रहेंगे यूं ही पकड़ तो भी पंद्रह ही उसमें से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जाएंगे। और यहाँ पे जो करंट का मान होगा वो होगा दोस्तों जीरो। इसमें इस कुंडली में से कोई करंट नहीं जाएगी, तो ये जो गैल्वेनोमीटर है ये हमको जीरो पर ही दिखाएगा कि भैया कोई करंट नहीं अपने पास में। और वही चीज जब हम यहाँ करेंगे दोस्तों इस जगह पे, तो मान लो फिर से अपना चुंबक ले लिया अपन ने नॉर्थ साउथ। अब हम क्या कर रहे हैं, हमारे चुंबक को इस तरफ लेकर के जा रहे हैं, इस तरफ, इस तरफ दूर ले जा रहे हैं ना कुंडली से, पहले पास लिया फिर अंदर रख लिया फिर दूर ले जा रहे हैं। तो हमें क्या देखने को मिलेगा कि यार देखो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या तो है ही, है ना। अब मान लो पहले जो इसमें से चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या पास हो रही है, गुजर रही है इस कुंडली में से, वो ज्यादा है। वो बोला कितनी है, बोला मान लो पंद्रह है। फिर बोला और दूर ले गए तो कितनी हो गई, बोला दस हो गई मान लो। फिर बोला कितनी हो गई, नौ हो गई। फिर बोला सात हो गई, फिर बोले पांच हो गई, बोले दो हो गई और फिर जीरो हो गई, मान लो ऐसे कम हो गई। तो बोले कम हो रही है उससे कोई दिक्कत नहीं है, हमें किसको देखना है, परिवर्तन हो रहा है क्या? बोले हाँ भैया परिवर्तन हो रहा है, तो इसका मतलब हमें आई कुछ ना कुछ मिलेगा। और वो दिशा कौन सी होगी, अगर पहले ये दिशा थी तो अब वो दिशा दोस्तों ये वाली हो गई। तो दोस्तों ये जो प्रश्न मैंने यहाँ लिखा है ये हमारी ncert से प्रश्न है। अब अपने को बड़ा सरलता से समझ में आ जाएगा कि कोई विद्युत रोधी तांबे के तार की कुंडली है ना, ऐसे कोई कुंडली है कि कुंडली किसी गैल्वेनोमीटर से संयोजित है, गैल्वेनोमीटर से उसको अपन ने जोड़ रखा है, देख लो नीचे गैल्वेनोमीटर से, सीधा गैल्वेनोमीटर, कोई बैटरी नहीं कुछ नहीं लगा है, सीधा गैल्वेनोमीटर से। कह रहा है क्या होगा अगर कोई चुंबकीय छड़ कुंडली में धकेली जाए, धकेली अपन ने तो धकेल रहे हैं तो जो हमारा गैल्वेनोमीटर है तो उस क्षणिक विक्षेपण दिखाएगा हमें किसी एक विशिष्ट दिशा में, हो सकता है इस तरफ हो या उस तरफ, कोई सब हो सकता है। फिर बोला जब कुंडली के भीतर से बाहर खींचा जाता है तो ये वाला केस बाहर खींच रहे हैं, तो बोले जो अंदर लाते वक्त विक्षेपण दिखाया था गैल्वेनोमीटर ने, अब गैल्वेनोमीटर उसके विपरीत दिशा में विक्षेपण दिखाएगा। और तीसरे में कह रहा है कुंडली के अगर भीतर रख ही दे मैं तो बोले भैया कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमें किससे मतलब है, परिवर्तन से। तो आप तो ये परिभाषा याद रखो क्या कि वह प्रक्रम जिसमें किसी चालक के परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा, मतलब ये चालक, अभी इसको चालक नहीं, वैसे ये चालक है अपना, इसके परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा किसी दूसरे चालक में क्या हो रहा है, विद्युत धारा प्रेरित हो रही है, इसी को अपन विद्युत चुंबकीय प्रेरण कह रहे हैं। लेकिन बेसिक बात क्या है कि जो चुंबक है और जो हमारी परिनालिका है या जो चुंबकीय क्षेत्र है और जो हमारी परिनालिका है, इन दोनों में सापेक्ष गति होनी चाहिए। सापेक्ष गति का क्या मतलब है? बोले या तो ये यूँ चले, या ये यूँ चले, या यूँ चले, या यूँ चले, या यूँ चले। बोले ऐसे नहीं कि दोनों साथ साथ चला रहे हो आप, भैया कुछ नहीं होगा। समझ में आ रही बात? या तो फिर ये दोनों ही आ जाए या दोनों ही चल जाए, कोई दिक्कत नहीं उसमें भी। सापेक्ष मतलब एक दूसरे के लिए इनकी जगह जो है वो बदलनी चाहिए। अब अगर दोनों ऐसे चल रहे हैं तो एक दूसरे के लिए तो जगह इनकी बदलेगी ही नहीं ना, तो उससे तो कोई मतलब होगा ही नहीं। तो दोस्तों ये अगर आपको अब इतना समझ में आ गया है तो मैं आपको थोड़ा सा और गहराई में लेकर के चलता हूँ। देखो दोस्तों अब क्या है कि हमें जैसे अब सवाल होगा मन में कि यार चुंबकीय क्षेत्र तो मान लो पता हो अपने को, वो तो फिक्स ही होता है ना नॉर्थ से साउथ। फिर हमने बोल दिया कि अच्छा ठीक है, अगर मान लो हमें ये भी पता हो कि हम किस दिशा में गति करा रहे हैं, चुंबक को कहाँ आगे ले जा रहे हैं, या हम ऐसे बोल दें कि वो जो चालक है, जो कुंडली है हमारी, उसको कहाँ धकेल रहे हैं चुंबकीय क्षेत्र में, अगर ये हमें पता हो तो क्या हम बता सकते हैं कि विद्युत धारा की दिशा कौन सी होगी? तो बोला हाँ बिल्कुल। तो उसके लिए अपने को एक फ्लेमिंग ने नियम दिया है। देखो पाठ के शुरू होते ही अपन सबसे पहले पढ़े थे दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम, राइट हैंड थंब रूल, या जिसको हमने एक और नाम दे रखा है मैक्सवेल्स कॉर्क स्क्रू रूल, या जो पेंच का जो नियम है उसको वो मतलब वो तो सिंपल था कि सीधे हाथ में अगर हम धारावाही तार को पकड़ते हैं तो जिस दिशा में हमारी अंगुलियाँ उस धारावाही तार को बंद करती हैं वही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है। फिर हमने जब मोटर पढ़ा था तो हम वहाँ देख रहे थे एफ बी आई हमने पढ़ा था, जो कि था हमारा वाम हस्त नियम, ठीक है, उल्टे हाथ वाला नियम था। तो वाम हस्त नियम में हमने क्या देखा था, एफ बी आई। हम देख रहे थे कि अगर हमें चुंबकीय क्षेत्र पता हो, अगर हमें विद्युत धारा की दिशा पता हो, तो हमें पता चल जाएगा कि बल उस पर किस दिशा में लग रहा है। लेकिन यहाँ वो नहीं है, यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि विद्युत धारा जो प्रेरित होगी, जिसका प्रेरण होगा, उसकी दिशा क्या होगी। तो उसके लिए हमेशा याद रखना राइट हैंड रूल है हमारे पास यहाँ पे फ्लेमिंग का, या इसको हम लोग फ्लेमिंग्स या फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त नियम। तो chapter कैसे याद रखोगे, सबसे पहले राइट सीखा, फिर लेफ्ट सीखा, फिर वापस राइट सीख रहे हैं अपन। तो है सेम ये भी। सबसे पहले क्या करना है, अंगूठा और तर्जनी और जो मध्यमा है, तीनों अंगुलियाँ जो है हमारी, इनको तीनों को इस तरह से आपको रखना है कि तीनों एक दूसरे के लंबवत हो। ये इसके लंबवत है, ये इसके लंबवत है और ये इसके लंबवत है, मतलब इन सबके बीच में नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है, बना के देख लो। इस तरह से करनी दाएँ हाथ की, तो ये ले लिया अपन ने। तो पहले अपन ने याद किया था एफ बी आई, जिसने भी वो वीडियो नहीं देखे देख लो, और अगर मैं फिर याद दिलाता हूँ सब्सक्राइब लाइक नहीं किया तो कर लेना पहले तुम लोग, ठीक है। तो अब यहाँ देखो दायां हाथ लिया हमने, तो यह है वी बी आई. इस बार हमारे पास एफ बी आई नहीं, फर्क इतना सही है बस, ये क्या है वी बी और आई। तो बोला वी क्या है, तो वी हम किसके लिए लिखते हैं फिजिक्स में, वी हम लिखते हैं कि भाई किस दिशा में चाल हो रही है या गति की दिशा को बताने के लिए कि किस दिशा में वो जो हमारी कुंडली है उसको हम हिला रहे हैं।
बी तो चुंबकीय क्षेत्र है ही हमारा, आई यहाँ पर करंट नहीं, इंड्यूस्ड करंट है, विद्युत धारा नहीं है। ये क्या है? प्रेरित धारा। धारा नहीं है ना भाई, प्रेरित किया ना इसको, तो अपन धक्का मारा है जबरदस्ती, तो वो प्रेरित धारा। अब देखो बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट है, बहुत ज्यादा बेसिक है भाई। इसको आप समझ तो ऐसे सकते हो कि मान लो ऐसा कोई चरखा है अपने पास में, और ये हमारे पास में एक कुंडली है, और कुंडली में गैल्वेनोमीटर की जगह इस बार अपन ने बल्ब लगा दिया, बोले बल्ब जलेगा हमको खुशी होगी बहुत ज्यादा। तो देखो इसमें हम क्या करें, अगर हम क्या करें इस जगह पे मान लो इतने पर हम क्या कर दें, एक चुंबक रख दें इस तरह से बड़ा सा, इसको हम लिख दें इसका, ये रहा मान लो नॉर्थ और ये रहा इसका साउथ। अब ये दोनों को रख रखा है अपने पास पास में। अब आप सोच करके देखो कि अगर यहाँ से पानी गिरना शुरू होगा तो ये क्या होगा, ये घूमेगा इस तरफ, ये इधर आ जाएगा, फिर इस पे गिरेगा तो वो घूमेगा, इस तरह से पानी गिर रहा है यहाँ से, है ना। तो पानी गिरने से क्या होगा कि ये चक्रा जो है ये घूमने लग जाएगा, जोर जोर से घूमने लग जाएगा। तो जब घूमेगा तो इसके कारण इस कुंडली में जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं इससे जुड़ी हुई हैं या जो इससे होकर के गुजर रही हैं, उनके मान में क्या होगा, परिवर्तन होगा। और उस परिवर्तन से, अब थोड़ा सा और समझना, उस परिवर्तन से क्या होगा, एक बल जिसको हम लोग बोलते हैं विद्युत वाहक बल। क्यों? क्योंकि उससे क्या आ रही है, विद्युत धारा आ रही है। तो उस परिवर्तन से क्या होगा, एक विद्युत वाहक बल आएगा और उस बल के कारण इस कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होगी और वो धारा क्या करेगी, इस बल्ब को जला देगी। अब अगर आप पानी को और तेज बहाने लग जाओ तो और जल्दी जल्दी घूमेगा, तो जो परिवर्तन है वो बहुत जल्दी जल्दी होगा। मतलब परिवर्तन जितना जल्दी होगा उतनी ज्यादा अपने को धारा यहाँ मिलेगी। आई बात समझ में? अब देखो ये तो एक बेसिक हो गया, अपन कैसे समझे। अब जैसे डैम वैम है, मान लो बना दिया अपन ने, बाँध बना दिया, पानी गिरा रहे ऊपर से नीचे, नीचे ऐसा सेटअप कर दें तो अपना काम हो जाएगा। लेकिन हम वहाँ ऐसा नहीं करते, हम उल्टा करते हैं। हम चुंबक को तो एक ही जगह रखते हैं और हम क्या करते हैं, कुंडली को घुमाते हैं। आई बात समझ में? देखो कैसे भाई, यहाँ पे अपन ने क्या कर रखा है, बी को चुंबकीय क्षेत्र को तो फिक्स कर रखा है, इसको तो बदल ही नहीं रहे। कैसे फिक्स कर रखा है, मान लो यहाँ एक बड़ा चुंबक लगा दिया जो है हमारे पास नॉर्थ पोल, और यहाँ पर इस तरह से लगा दिया जो कि है हमारे पास साउथ पोल, ये तो फिक्स हो गया। अब क्या कह रहा है, ये जो कुंडली है इसको घुमाएँगे अपन बीच में, तो ए बी जो भुजा है उसको घुमा रहे हैं नीचे की तरफ, मतलब यूँ घुमाएँगे इसको, है ना। तो ये सी डी बाहर आएगी, ए बी अंदर जाएगी। तो बोला सी डी में देखो कैसे निकालेंगे दिशा विद्युत धारा की, जो प्रेरित विद्युत धारा है उसकी। बोला दायां हाथ लगाओ अपना, है ना। तो बी को तो फिक्स करो पहले, बी ये रहा, ये वी, ये बी और ये आई, वो पीछे एफ बी आई, ये वी बी आई, या छाप लेना इधर क्या है वी बी आई। तो बी, तो बी तो फिक्स हो गया इधर, है ना, बी इधर जा रहा है। अब देखो सी डी को बाहर की तरफ बल लगा रहे हैं ना अपन, तो वी तो बाहर हो गया, बाहर हो गया। अब ये अंगुली कहाँ आ गई, ऊपर आ गई, तो इसमें विद्युत धारा की जो दिशा है वो जाएगी ऊपर, मतलब यूं जाएगी विद्युत धारा यूं, है ना। अब ये जो ए बी है इसमें देखते हैं इसमें कहाँ जाएगी। तो ए बी में हम क्या कर रहे हैं, बी तो वापस फिक्स है, ये रहा बी अपना, है ना, वी बी आई. अब वी का चेंज हो गया यार, वी देखो अंदर है इस बार, है ना, उसको अंदर धक्का दे रहे हैं ना अपन, तो वी अंदर है, तो अंगुली कहाँ दिखा रही है, नीचे की तरफ, तो बी में दिशा जो होगी विद्युत धारा की वो नीचे की तरफ होगी। तो दोस्तों ये सिंपल सा एक तो नियम आपको याद रखना है और दूसरी बात ये पूरा का पूरा कंसेप्ट। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको बड़े सरल तरीके से ये एक्सपेरिमेंट समझ में आया होगा, वीडियो समझ में आया होगा। अगले वीडियो में अपन पढ़ने वाले हैं विद्युत जनित्र के बारे में, एसी विद्युत जनित्र के बारे में। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में।